ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी संगत जी, गुरुजी के परिवार, Guruji today blessings में आपका स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले बड़े मंदिर वाले प्यारे से गुरुजी के सत्संग और ब्लेसिंग संगत जी आप तक पहुंच सकें। अपना सत्संग गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अपलोड करवाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपना सत्संग ऑडियो या वीडियो किसी भी फॉर्मेट में हमें भेज सकते हैं। जय गुरुजी। संगत जी, ये बात बिल्कुल सही है, जब आप अपने बच्चों का हाथ गुरुजी के हाथ में पकड़ा देते हो ना, तो फिर आप बेफिक्र हो जाओ, क्योंकि फिर तो वही देख लेते हैं ना, हमारे प्यो हैं, है ना। बच्चों की चिंता उन पे छोड़ दो। और बहुत प्यारा सा सत्संग है और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया है दिल्ली से पल्लवी आंटी जी ने। हाँ जी, दिल्ली से पल्लवी आंटी जी ने सत्संग हमारे साथ शेयर किया। मैं दिल से उनका शुक्राना करता हूँ कि उन्होंने गुरु जी से आज्ञा लेकर गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग शेयर किए। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरुजी, Shukrana Guruji, जय गुरुजी संगत जी, जय गुरुजी, Shukrana Guruji, अनंतम अनंतम शुक्राना, लख लख शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना, हर बात का शुक्राना, हर सांस का शुक्राना, हर वक्त का शुक्राना गुरुपा। Love you so much गुरुपा, love you so much. Blessings always Guruji, blessings always Guruji. संगत, ये मेरा पांचवा सत्संग है जो अभी जस्ट हुआ है, और मैं <laughs> बहुत इमोशनल हो गई हूँ और मैं अपने आप को रोक नहीं पाई इस सत्संग को रिकॉर्ड करने के लिए। तो मैं चाहती थी इतनी बड़ी blessings Guruji ने दी है तो मुझे अपनी संगत से तुरंत शेयर करनी चाहिए। ये सत्संग जो है एक मेरी छोटी सी गुड़िया जो पाँच साल की है उससे रिलेटेड है। मैं आपको बताना चाहूँगी, मेरी गुड़िया के एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले थे, उसके एग्ज़ाम थे एटीन्थ ऑफ जनवरी से, एंड uh, उससे पहले उसका टेन फिफ्टीन डेज़ का विंटर वेकेशन था और कुछ विंटर uh, की वजह से एक्सटेंड हो गया था, तो she was at home for almost ten fifteen days. और उसके बाद उसके अट्ठारह तारीख से एग्ज़ाम थे एंड ऑल ऑफ सडन जिस दिन उसको स्कूल जाना था उससे एक दिन पहले सेवनटीन को she got सिक, वो बीमार हो गई, उसको एक सौ तीन फीवर हो गया और मुझे टेंशन हो गई कि अब कैसे होगा, उसके एग्ज़ाम से मैंने इतनी मेहनत करी है और मैं स्किप नहीं करा सकती। मैंने टीचर से डिस्कस किया तो टीचर ने कहा there is no problem, ये मार्क्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, मैटर नहीं है, फाइनल एग्ज़ाम मार्च में, उसके लिए आप प्रिपेयर करा दो, अगर एग्ज़ाम स्किप भी हो जाएंगे तो कोई इशू नहीं है। बट माँ तो माँ होती है, वो तो अपने बच्चों के साथ, उनकी स्टडीज़ के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़, कोई सेक्रीफाइस नहीं कर सकती। और मेरा एक छोटा सा बेटा है जो गुरुजी की ही blessings है and he is three months old now. So मेरे लिए भी it was very hard and difficult to make my daughter study. छोटे बच्चे के साथ बड़े बच्चे को साथ में पढ़ाना बहुत बहुत चैलेंजेस आते हैं, but both are my responsibility and so I have to take care of them. So there is no other option. मैं मैं माँ हूँ, मेरी जिम्मेदारी है अपने बच्चों का ध्यान रखना, मेरा ही पढ़ाने की ड्यूटी है, तो वो मुझे करना ही पड़ेगा। सो, अचानक से उसकी तबीयत ख़राब हो गई और मुझे इतनी टेंशन हो गई। मैंने गुरुजी से पहले मैं बहुत टेंशन लेती रही, फिर मैंने गुरुजी के स्वरूप की तरफ देखा। मैंने कहा गुरुजी ये क्या हो गया अचानक से, अभी तक तो टेन फिफ्टीन डेज से she was good, she was fine, अब जब स्कूल खुलने का टाइम आया ये बीमार हो गई और इसकी अठारह तारीख से एग्ज़ाम है, कैसे होगा गुरुजी, कैसे होगा। तो मैंने गुरु पा को बोला कि गुरु पा अगले दिन भी जिस दिन इसने जाना था इसको एक सौ एक फीवर था, जिस दिन इसका एग्ज़ाम था, इंग्लिश का फर्स्ट एग्ज़ाम था। तो मैंने गुरु पा से बोला गुरुजी मैं इसको घर पे नहीं रख सकती, मैं स्किप नहीं कराऊंगी एग्ज़ाम, मुझे इसको हर हालत में एग्ज़ाम के लिए भेजना है। अब आपके ऊपर ज़िम्मेदारी छोड़ रही हूँ, आपके शोल्डर्स पे, आपने इसको लेके जाना है, आपने एग्ज़ाम दिलाना है और आपने इसको वापस लाना है ठीक ठाक, आपने ही पूरे टाइम इसकी चिंता करनी है, पूरा ध्यान रखना है, मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ। मॉर्निंग में मैं गुरुजी से अरदास करती हूँ और दो मिनट बाद ही मेरे को एक पॉपअप आता है सत्संग का, जिसमें गुरुजी कहते हैं तू अपने बच्चे की फ़िक्र ना कर, मेरा हाथ तेरे बच्चों के सर पर है, तू एक बार मेरे ऊपर छोड़ के तो देख, मैं सब कुछ संभाल लूँगा। वो सत्संग सुना मैंने पाँच छः मिनट का, मैं बेफिक्र हो गई। मैंने कहा गुरुजी आपने मेरे सवाल का जवाब दे दिया, अब तो मैं बिल्कुल भी टेंशन में नहीं हूँ, अब तो मुझे कोई टेंशन है ही नहीं, अब गुरुजी ने अपने ऊपर ले लिया, मेरे बच्चों का वही ध्यान रखेंगे। मेरी डॉटर गई, एग्ज़ाम दे के आ गई, फिर उसका वायरल था तो कभी चढ़ रहा है कभी उतर रहा है, लेकिन वो एग्ज़ाम दे के शांति से आ गई। कोई बिना, मेरे को ये था कि मैं मैम को फ़ोन करके पूछूं कि कैसी है तबीयत, बट मैंने कहा मैंने तो गुरुजी के हवाले कर दिया, मैंने तो गुरुजी के ऊपर डाल दिया, गुरुजी संभाल रहे। जब गुरुजी उसके साथ गए तो मुझे टीचर से बोलने का, मैं तो तब पूछूँ टीचर से जब मुझे डाउट हो कि नहीं गुरुजी नहीं संभाल सकते। जब मैंने गुरुजी पे छोड़ा है तो मुझे पूरा विश्वास करना पड़ेगा ना। मैंने कहा ना मैम का मैसेज आएगा, मुझे इतना श्योर है, और ना मुझे मैसेज करना है। तो उस दिन ना मैम का मैसेज आया कि आ, मेरी डॉटर की तबीयत ठीक नहीं है, आपने क्यों भेजा, ना मैंने उनको मैसेज किया। वो गई एग्ज़ाम दे के शांति से आ गई, पता ही नहीं चला मैम को कि उसको एक से एक सौ एक फीवर था। Then उसका नेक्स्ट एग्ज़ाम था, वो भी एग्ज़ाम दे के आ गई ई वी एस का। बट पूरे ड्यूरेशन में उसके अट्ठारह से स्टार्ट थे, चौबीस को ख़त्म थे जनवरी को, पूरे टाइम उसको फीवर ऊपर नीचे ऊपर, cold, cough, even continuous loose motions भी थे। बट उसमें भी मैंने गुरुजी का नाम ले लेके भेजा, मैंने बस गुरुजी पे छोड़ दिया था। मैं कहा गुरुजी आपकी बेटी है, आपका बच्चा है, आपने संभालना है, मैं पढ़ाई के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगी, मैं सेक्रीफाइस नहीं कर सकती, मैं नहीं स्किप करा सकती exam. I am very possessive for my children's future, आपको ध्यान रखना है। बीच में मैसेज भी आते रहते थे, तू अपनी बच्चे की चिंता ना कर, मैं हूँ ना, मेरा हाथ है तेरे बच्चों पे, तू अपनी बच्चे की चिंता मत कर, मैं उनका ध्यान रख रहा हूँ।
और मैसेज पढ़ पढ़ के थोड़ी हिम्मत आ जाती थी। और आप बिलीव करेंगे संगत जी, आप बिलीव नहीं करेंगे संगत जी, आज मेरी डॉटर का रिज़ल्ट आया है। मेरा छोटा बच्चा है तो मैं स्कूल नहीं जा पाई, मेरे हस्बैंड, मेरे अंकल गए हैं मेरी डॉटर का रिज़ल्ट लेने। एंड आप विश्वास नहीं करेंगे, she got she got first position in her class out of forty students. जो बच्ची 101 103 फीवर में थी, जिसको कॉन्टिन्यूस लूज मोशन आ रहे थे, वो बच्ची को फर्स्ट पोजीशन मिली है चालीस स्टूडेंट्स के बीच में से। Even she got a first position in drawing competition also. तो आप मतलब मैं तो अपने आप को नहीं रोक पा रही हूँ, मैं माँ हूँ, तो बच्चों की सक्सेस में जितनी माँ बाप को खुशी होती है उतनी किसी को नहीं हो सकती। तो ये बहुत बड़ा शुक्राना है, ये मेरा शुक्राना सत्संग है, ये बहुत बड़ा शुक्राना है, ये बहुत बड़ी blessings है गुरुजी की हमारे परिवार पे, मेरे बच्चों पे, मेरे अंकल पे, जो हम सत्संग करके ही एक्सप्रेस कर सकते हैं कि गुरुजी हम आपके शुक्रगुजार हैं। हम कुछ नहीं कर सकते, हमारी कोई औकात नहीं है कि हम गुरुजी के लिए कुछ कर पाएँ जो वो हमारे लिए कर रहे हैं, लेकिन हम सत्संग रिकॉर्ड करके, सत्संग शेयर करके ये जाहिर कर सकते हैं कि गुरुजी हम कितने blessed हैं। आप मैं मैं इमेजिन, मुझे पता, मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरी बेटी फर्स्ट आएगी। मैंने तो सिर्फ इतना सोचा था कि मैंने सिर्फ उसको इसलिए मोटिवेट किया था, बेटा आपको ए प्लस लाना है, आपको ए नहीं ए प्लस लाना है, आपको ए प्लस लाना है। मैंने उसको कभी ये नहीं बोला बेटा आपको फर्स्ट आना है, फर्स्ट आना है, because I don't want to give a pressure on my children. आजकल बहुत कॉम्पिटिशन है, प्रेशर के चक्कर में बच्चे बहुत ज़्यादा डीमोरलाइज हो जाते हैं। So I don't want to give a pressure on my children. हाँ, मैं पढ़ाई के लिए दिन रात डांटती हूँ, बोलती हूँ, हाँ, क्योंकि मैं पढ़ाई को लीनियंट नहीं ले सकती। पढ़ाई, studies are very important nowadays. तो मतलब, लेकिन मेरे को ये उम्मीद नहीं थी कि वो फर्स्ट आ जाएगी। तो अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना, लख लख शुक्राना गुरुपा, लख लख शुक्राना। इसी तरह अपनी blessings बनाए रखना मेरे दोनों बच्चों पे, मेरे अंकल पे, मेरे परिवार पे, हम पर, पूरी दुनिया की संगत पे, अपने संगत परिवार पे हमेशा अपनी blessings बनाए रखना। और गुरुजी इसी तरह हमारे अंग संग रहना, इसी तरह हमारे अंग संग रहना। कोई भूल चूक हो गई हो मेरी सत्संग में तो मुझे क्षमा करना गुरुपा, क्षमा करना सत्संग जी, संगत जी, अगर कोई भूल चूक हो गई हो। मैं अपना सत्संग को विराम दूंगी गुरुजी के पावन मंत्र के साथ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय जय गुरुजी, धन धन गुरुजी, वाह वाह Guruji, blessings always Guruji. Love you so much Gurupa, love you so much, love you so much Gurupa.